Babasaheb Dr Ambedkar ji द्वारा जो 19वीं प्रतिज्ञा हमें दिलाई गई, वो प्रतिज्ञा है कि मैं मनुष्य के लिए हानिकारक और ऊंच नीच के सिद्धांत पर आधारित पुराने हिंदू धर्म का त्याग करता हूं और लोगों के लिए समान और लोगों के लिए कल्याणकारी बौद्ध धर्म को ग्रहण करता हूं। तो केवल ये बात बाबा साहब ने यूं ही नहीं कह दी दिखाने के लिए, बाबा साहब ने पूरे इतिहास का, इस देश के तमाम इतिहास का अध्ययन किया, सारे धर्म शास्त्रों का अध्ययन किया और उसके बाद हिंदू धर्म को छोड़कर बौद्ध धर्म को अपनाया और अपनाने के बाद अपने सभी अनुयायियों से कहा कि आप सब भी ये पुराने सड़े गले हिंदू धर्म को जो ऊंच नीच पर आधारित है, इसको छोड़कर बौद्ध धर्म को अपनाएं। इसलिए उन्होंने हमें बौद्ध धर्म को अपनाने की प्रतिज्ञा केवल कह नहीं दिया, उन्होंने कोई भाषण नहीं दिया, ये प्रतिज्ञा दिलाई हमें कि हमें हिंदू धर्म छोड़कर बौद्ध धर्म को ग्रहण करना है। यहां मैं थोड़ा सा ऐड करना चाहूंगा कि जो लोग हैं जो अपने आप को अंबेडकरवादी कहते हैं, बौद्ध धर्म का मानने वाले कहते हैं, अफसोस के अभी भी हम उन अर्थों में बौद्ध धर्म को ग्रहण नहीं कर पाए जिन अर्थों में हमारे मुक्तिदाता, इस देश की नारी जाति के मुक्तिदाता, शोषित पीड़ित लोगों के मुक्तिदाता परम पूज्य बोधिसत्व Babasaheb Dr Ambedkar जी ने हमें वो प्रतिज्ञा दिलाई थी, हमें वो समझाया था। मैं कह सकता हूं कि अगर उनके जीवन का सारा निचोड़ है तो उसमें सबसे महान यह है कि हम बौद्ध धर्म को ग्रहण करें और पूरे मन से, पूरी ईमानदारी से ग्रहण करें, क्योंकि बौद्ध धर्म ही हमारी उन्नति का, हमारी तरक्की का, हमारी खुशहाली का, हमारे कल्याण का रास्ता है। अगर मेरी बात लोग सुन रहे हों, लोग थोड़ा सा इस पे ध्यान दें, समझें, तो सिर्फ इतना ही निवेदन करूंगा कि पूरी ईमानदारी से, पूरी निष्ठा से बाबा साहब के बताए हुए रास्ते पर चलते हुए, उनकी प्रतिज्ञाओं को अपने जीवन में अमल करते हुए हम पुराने इस हिंदू धर्म को, ऊंच नीच पर आधारित हिंदू धर्म को छोड़कर भगवान बुद्ध के बताए रास्ते पर चलने के लिए बौद्ध धर्म को अपनाएं। ऐसी प्रतिज्ञा हमें Babasaheb Dr Ambedkar ने अपनी 19वीं प्रतिज्ञा में बताई है।